Hello Friends, Cocktail Jockey में आप सब का स्वागत है, Cocktails, Wines, Spirits के बारे में हर इंफिमेशन जानने के लिए सब्सक्राइब किजिए Cocktail Jockey और बेल आइकोन नोटिफिकेशन बटन प्रेस करके हर दिन देखिए Cocktail और स्पिरिट्स एपिसोड्स तरह दोस्तों, Cocktail Jockey के इस एपिसोड में आपका स्वागत है, जिसके आप लोग सब जानते हैं कि जन एंट टॉनिक एक बहुती फेमिस ड्रिंक है, लोग पसंद करते हैं इसको पीना, एक लांग ड्रिंक की तरह लिया जाता है इसको, जो लोग बिस्की नहीं पीते हैं वाट और इनकी काफी सारी रेंजिस हैं, जिसको आप यूज कर सकते हैं अपने जन टॉनिक को फ्लेवर करने के लिए, मैं रेकमेंड करूँगा कि आप कुछ ऐसे वाइन ग्लास ले लिजे और इन ही में ही कॉक्टेल को सर्फ कीजिए, तो एक बहुत ही अलग सा फील आता है और अलग सा अरोमा भी और एक बालत इस बहुत है बहुत डिफर्ण काफील का को अगर आप कॉल- summat में बहुत प्रॉंगी तो अगर आप अ पाहिन प्यूंख में एक बहुत डपक्त नितुग करते हैं। को要ãyãy start जाले के लिए चलके अजिए के लिए को स्टार्टिल करने के ल तो यहां पर हम लोग 25 ml आपका रेट ग्रेट फ्रूट प्यूरी डाल देंगे उसके बाद हमार पास यहां पर है बॉम्बे सफायर जिन देखे दोस्तों जब भी आप कोई भी जिन लें या फिर खरीदें मैं आपको एक चीज़ रेक्यमेंट करूँगा जिस तरह किसे मैंने सीखा है वो भी आप लोग सीखिए हमेशा जिनकी बॉटल एफ एक कोई भी विस्की किया फिर स्पिरिट की बॉडल को आप रीट करिए जो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आपको जिनकी नॉलेज में बहुत ही कम लोग बीट कर पाएंगे इस दुनिया में चलिए ये टॉपिक से हटके हम बात कर दे हम दुबारा से वापिस आते हैं जिनन टॉनिक पर यहां पर हमारा आइस जा चुका है अब हम इसमें शेप्स का टॉनिक डालेंगे तो लीजे जोस्तो एक बहुत ही सिंपल ड्रिंक हमार पास है रेडी है अब इसको हम लोग स्टर कर लेंगे आप देख सकते हैं मॉनिं के इस ग्रेक्स्वूट प्यूरी में आपको काफी सारे पल्प दिखाई दे रहे होंगे जो के इक ट्रिंक को एक नेचुरल तरीके से फ्लेवर कर रहे हैं बहुत ही अच्छा जिन टॉनिक बना है जो लोग जिन टॉनिक पसंद करते हैं उनको फ्लेवर भी अपने जिन टॉनिक को करना पसंद है तो उनको यह बहुत पसंद आएगा लीजे दूस्तो तेहर है आपका पिंक ग्रीफ फ्रूट जिन टॉनिक चेर्स अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो हमारा चनल सब्सक्राइब कीजिए कॉक्टेल जोकी इस पे कमेंट कीजिए शेयर कीजिए और ऐसी बहुत सारी कॉक्टेल्स को जानने के लिए और सीखने के लिए इस टनल पे बने रहे है धन्यवाद